Jai Hind Vande Mataram दोस्तों। तो मैं आज आया हुआ हूँ महिंद्रा के शोरूम में और पीछे हमारे देख सकते हो आप देसी जी वैगन महिंद्रा बोलेरो। तो इसका रिव्यू करने वाला हूँ मैं दोस्तों और इसमें आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, इसका price, mileage, everything about this vehicle desi G wagon. तो फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के दोस्तों। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
जय हिंद दोस्तों। तो ये आप देख सकते हो अपने सामने देसी जी वैगन दोस्तों। तो आज इसका रिव्यू करने वाला हूं मैं और इसका Price, Mileage, सारी चीजें मैं आपको एक एक करके बताने वाला हूं, ठीक है। और इस वीडियो में बहुत मजा आने वाला है दोस्तों। और इसकी बिल्ड क्वालिटी एक नंबर की बिल्ड क्वालिटी के साथ में आती है दोस्तों। ये अगर आप एक सस्ती सेवन सीटर गाड़ी देख रहे हो तो दोस्तों इसकी तरफ जा सकते हो और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत शानदार है दोस्तों और लाखों लोगों के दिलों पे ये गाड़ी राज करती है दोस्तों। तो आगे का व्यू कुछ ऐसा रहने वाला है और महिंद्रा का नया वाला लोगो आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा और बड़ा सा बम्पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और उसके ऊपर का जो आप वैन शील्ड देखोगे तो वो भी काफ़ी क्लियर दिखता है दोस्तों और काफ़ी क्लियर विजिबिलिटी होती है। और दो रेन वाइजर आपको इसमें मिल जाएंगे और बड़ा सा बोनट और उसके नीचे आपको महिंद्रा का लोगो देखने के लिए मिलेगा जो कि बहुत ही शानदार और प्यारा लग रहा है। और नीचे जो आप इसका बम्पर देखोगे दोस्तों तो ये पूरा मेटल का है, पूरा मतलब हार्ड है एकदम, तो काफ़ी मजबूत है दोस्तों ये। और नीचे में इसके सपोर्ट के लिए भी एक अंदर में भी एक बड़ा सा चेचेस दिया है जो गाड़ी को और स्ट्रांग बनाता है। तो सारी चीज़ें मैं बताता हूँ आपको एक एक करके। और अंदर में आप अपना हॉर्न देख सकते हो यहाँ पर, और उसके बाद में यहाँ पर आप अपने लैंप चेक कर सकते हो दोस्तों, कितने प्यारे और शानदार आपको लैंप दिए। ये आप देख सकते हो हैजार्ड वाला लैंप इधर कोने में, और उसके बाद में आपका जो फ्रंट का लैंप है वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और आगे का लुक आप चेक करो दोस्तों, कितना प्यारा लग रहा है। और फॉग लैंप भी आप इसमें लगवा सकते हो। और अब इस साइड में आ जाते हैं ड्राइवर साइड में, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका टायर प्रोफाइल की बात करूँ तो कितने शानदार इसमें आपको टायर देखने के लिए मिलेंगे। और सस्पेंशन भी काफ़ी ज़बरदस्त दिया है दोस्तों, क्योंकि गाँवों में लोग कहीं पे भी चढ़ा देते हैं बोलेरो को। और जो टायर प्रोफाइल रहने वाला है तो पंद्रह इंच के आपको इसमें बड़े टायर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, देख सकते हो आप, दो सौ पंद्रह पिचहत्तर पंद्रह, ठीक है। तो ये टायर प्रोफाइल रहने वाला। और ग्रिप चेक करो दोस्तों, कितनी शानदार ग्रिप के साथ में ये टायर आए हैं, आते हैं दोस्तों, कितनी शानदार ग्रिप के साथ में और कितने प्यारे लग रहे हैं दोस्तों। तो सारी चीज़ें मैं एक एक कर एक सौ अस्सी एम एम का बड़ा ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों महिंद्रा बोलेरो में, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है, जो इसे ऑफ रोडिंग व्हीकल भी बनाता है दोस्तों। इसीलिए लोग इसको पहाड़ों पर कहीं पर भी लेके चले जाते हैं। और पीछे का लुक कुछ ऐसा रहने वाला है दोस्तों नई महिंद्रा बोलेरो का। और पीछे में आपको एक स्टेपनी भी मिल जाएगी और पीछे में आप महिंद्रा का लोगो चेक कर सकते हो दोस्तों, कितनी प्यारी लग रही है।
और रोड प्रेजेंट इसका लगता है कि हाँ भाई सही में ये जी वैगन है दोस्तों। और बिल्ड क्वालिटी भी बहुत स्ट्रांग आती है दोस्तों, इसीलिए लाखों लोगों के दिलों पे राज करती है। यहाँ पर आपको अपना साइड का इंडिकेटर मिल जाएगा, आप देख सकते हो। और बॉनट भी काफ़ी बड़ा और बल्कि लगता है दोस्तों। ये आपके दोनों साइड के इंडिकेटर हो गए दोस्तों। और ये आप देख सकते हो, ये बेस मॉडल है, इसलिए इसमें ब्लैक कलर का आपको ओआरवीएम देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो इसका प्राइस भी काफ़ी कम है दोस्तों, ये बेस मॉडल है। और इसमें अभी दोस्तों ऑफर भी चल रहा है, मैं आपको बता देता हूँ, न्यू ईयर ऑफर चल रहा है, तो आप इंडियन मोटर गैरेज में कांटेक्ट कर सकते हैं, जो कि वाइट फील्ड में है दोस्तों। डिस्क्रिप्शन में आप नंबर चेकआउट कर लेना दोस्तों। और कुछ चाबी आपको ऐसी देखने के लिए मिलेगी इसकी फ्लिप की, ये देख सकते हो। इस पर भी आपको महिंद्रा का लोगो मिलेगा और चाबी कुछ ऐसी रहने वाली है दोस्तों फ्लिप की। बाकी आपको बटन वटन नहीं मिलेंगे क्योंकि ये बेस मॉडल है। अगर आप टॉप मॉडल लोगे तो उसमें आपको सारे फीचर देखने के लिए मिलेंगे, की में आपको आ, सारे अपने स्विच वगैरह सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाएगी दोस्तों। तो दो चाबियाँ आपको कुछ ऐसी मिल जाएगी, ये आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद में इसके और क्या क्या फीचर है वो बता देता हूँ। तो अंदर में आपको इसमें लाइट भी मिलेगी, तो नाइट में आपको की लगाने में कोई दिक्कत होगी नहीं दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। अब की लगा के मैं आपको अंदर बैठ के दिखाता हूँ अंदर में क्या क्या चीज़ें आपको देखने के लिए और मिलेगी। तो पहले सीट सब पूरी पीछे कर लेता हूँ दोस्तों मैं अपने हाइट के अकॉर्डिंग, ठीक है। और उसके बाद में मैं अंदर बैठ के आपको सारी चीज़ें दिखाता हूँ। तो यह जो गाड़ी है दोस्तों मैनुअल में ही आती है, आप देख सकते हो, एक्सीलेटर, ब्रेक और क्लच, और बिल्ड क्वालिटी ज़बरदस्त है दोस्तों, ये देख सकते हो आप। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। तो अभी मैं बैठ जाता हूँ अंदर। तो अब मैं अंदर आ गया हूँ दोस्तों, नई महिंद्रा बोलेरो के अंदर आ गया हूँ। तो ये देख सकते हो आप, एक रगड़नेस फील होती है कि हाँ भाई किसी दमदार गाड़ी में बैठे हैं दोस्तों। और यहाँ पर आपको अपने विंडो के कंट्रोल्स देखने के लिए मिल जाएंगे, ये देख सकते हो आप। और उसके बाद में यहाँ से आप नॉर्मली अपना विंडो ऊपर नीचे कर सकते हो। और स्टीयरिंग भी काफ़ी बढ़िया आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों, ये देख सकते हो। और इस पर भी आपको महिंद्रा का लोगो देखने के लिए मिलेगा, नया वाला लोगो। और कुछ डैशबोर्ड ऐसा रहने वाला है दोस्तों, ये देख सकते हो आप डैशबोर्ड, ठीक है। तो एक बार मैं आपको सारी चीज़ें दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपको ये गाड़ी मैनुअल में मिलती है दोस्तों, ये देख सकते हो। तो अभी ये न्यूट्रल में है गाड़ी पूरी। तो ये इसका गियर शिफ्टिंग लीवर यहाँ पर आप देख सकते हो। और ओवरऑल गाड़ी का व्यू काफ़ी ज़बरदस्त आ रहा है, आप देख सकते हो। तो अभी न्यूट्रल में किया हुआ है। एक बार मैं आपको गाड़ी स्टार्ट करके भी दिखा देता हूँ। तो ये मैंने स्टार्ट कर दी है दोस्तों गाड़ी, ठीक है। तो ऐसा कुछ व्यू रहने वाला है गाड़ी स्टार्ट करने के बाद में, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपने सारे कंट्रोल्स वगैरह सारी चीज़ें देखने के लिए मिल जाएगी। तो अब मैं फटाफट से आपको इसके क्या क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या क्या की फीचर है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। तो इसका जो माइलेज रहने वाला है दोस्तों, तो सिटी के अंदर ये पंद्रह का माइलेज दे देगी आपको, और हाईवे के ऊपर आपको ये सोलह तक का माइलेज ये गाड़ी निकाल के दे देती है दोस्तों, ठीक है।
और फ्यूल टैंक जो रहने वाला है वो डीजल में रहने वाला है। और जो इंजन की इसके डिप्लॉयमेंट कितना है, मतलब इंजन की कैपेसिटी क्या है दोस्तों, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जो इसमें इंजन आता है दोस्तों चौदह सौ तिरानवे सीसी का इंजन आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा, चौदह सौ तिरानवे सीसी का इंजन। और number of cylinder three cylinder है, ठीक है। और मैक्सिमम पावर जनरेट करेगा seventy four point ninety six B H P की पावर जनरेट करेगा। जो टॉर्क रहने वाला है 210 एम एम का इसमें टॉर्क रहने वाला है। और सीटिंग कैपेसिटी ये सेवन सीटर कार है दोस्तों, ठीक है। और जो इसका आप स्टीयरिंग है उसको एडजस्ट नहीं कर सकते हो दोस्तों, जो फिक्स है वैसा ही रहेगा। और यहाँ पर आपको अपने एसी के वेंट्स देखने के लिए मिल जाएंगे, ये देख सकते हो अपने एसी के वेंट्स। और यहाँ पर आपको ट्रिपोमीटर सारी चीज़ें आपको दिखाएगा। और यहाँ पर आपको एक छोटा सा ग्लव बॉक्स देखने के लिए मिल जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पर आपको दो एयरबैग इसमें देखने के लिए मिलेंगे, ड्राइवर और को ड्राइवर साइड में आपको दो एयरबैग इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे इस गाड़ी के अंदर में दोस्तों। तो ओवरऑल व्यू आप चेक कर सकते हो। और यहाँ पर आपको अपना सनवाइजर देखने के लिए मिल जाएगा, दोनों साइड में आपको नॉर्मल सा अपना सनवाइजर देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको अपना पीछे का पीछे देखने का मिरर यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों, ये देख सकते हो। तो ये देसी जी वैगन का कुछ लुक ऐसा रहने वाला है दोस्तों। और स्टीयरिंग को आप एडजस्ट नहीं कर सकते हो, फिक्स है। और यहाँ पर आपको अपने लाइटिंग इफेक्ट वगैरह सारी चीज़ें देखने के लिए मिल जाएगी, ये देख सकते हो। यहाँ से आप अपने लाइट का फोकस ऊपर नीचे कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो ये अंदर की सारी चीज़ें मैंने आपको एक एक करके बता दी। और उसके बाद में मैं अब आपको नीचे की साइड में क्या क्या कितना स्पेस मिलेगा वो भी बता देता हूँ। तो दो यहाँ पर आपको अपने बोतल होल्डर यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे और हैंड ब्रेक, और उसके पीछे आप अपने कॉइन वगैरह रखने का थोड़ा स्पेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। और आपको अपना चार्जिंग के लिए भी यहाँ पर एक सॉकेट मिलेगा, तो वहाँ से आप नॉर्मली अपना मोबाइल वगैरह चार्ज कर सकते हो दोस्तों। तो ये बेस मॉडल है तो उतने खास इसमें आपको ये नहीं मिलेंगे, पर एक प्रॉपर सेवन सीटर एसयूवी है दोस्तों, जिसे आप कहीं पर भी लेके जा सकते हो। इसीलिए तो पुलिस, आर्मी और गवर्नमेंट सेक्टर के लोग इस गाड़ी को यूज़ करते हैं दोस्तों, क्योंकि इसकी जो पावर है वो सबको पता है कि भाई बोलेरो मतलब पावरफुल एसयूवी, क्योंकि इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट का आप देख लो, पुलिस डिपार्टमेंट हो गया, उसके बाद में हमारा आर्मी हो गई, जितने भी गवर्नमेंट सेक्टर में ये गाड़ी बहुत यूज़ होती है दोस्तों, क्योंकि ये मतलब कहीं पे भी लेके चले जाओ आप इसको, कोई दिक्कत आपको होने वाली नहीं है इस गाड़ी में, ठीक है। तो इसीलिए इतने लोग इस गाड़ी को पसंद करते हैं और प्रैक्टिकल गाड़ी है दोस्तों। और इतनी हैवी इसके जो है हाइट, मतलब ज़बरदस्त हाइट के साथ में ये गाड़ी आती है और लगती है कि हाँ भाई पैसा वसूल गाड़ी है दोस्तों, ठीक है। तो अब मैं बाहर चल के आपको सारी चीज़ें दिखाता हूँ और यहाँ पर आप अपना म्यूज़िक सिस्टम वगैरह सारी चीज़ें लगा सकते हो दोस्तों। तो अभी मैं बाहर आ गया हूँ गाड़ी के, ये देख सकते हो आप। तो अब मैं बाहर से भी आपको एक बार पूरा व्यू देता हूँ दोस्तों।
तो अब मैंने लाइट ऑन कर दी है इसकी। तो लाइट ऑन करने के बाद में कुछ ऐसा व्यू आ रहा है, आप देख सकते हो दोस्तों कितना प्यारा और कितना शानदार इसका व्यू आ रहा है। लाइटिंग इफेक्ट आप देख सकते हो, ठीक है। और कितनी लंबी चौड़ी हाइट के साथ में ये गाड़ी आती है, इसीलिए महिंद्रा बोलेरो दोस्तों देसी जी वैगन कहलाती है। और टायर प्रोफाइल वगैरह सब कुछ एकदम ज़बरदस्त है इस गाड़ी का, एकदम, ठीक है। तो उसके बाद में अब मैं आपको साइड प्रोफाइल आपकी आप चेक करवा देता हूँ मैं आपको इसका। तो साइड प्रोफाइल कुछ ऐसा रहने वाला है दोस्तों इस गाड़ी का, ठीक है। और तो दोस्तों अब मैं इसकी लंबाई चौड़ाई भी आपको बता देता हूँ। जो लेंथ है दोस्तों इसकी तीन हजार नौ सौ पिचानवे एम एम की लेंथ के साथ में आती है और चौड़ाई जो है सत्रह सौ पैंतालीस एम एम है दोस्तों। और हाइट की बात करें तो अठारह सौ अस्सी एम एम की हाइट के साथ में ये गाड़ी आती है, इसीलिए इतनी जबरदस्त ये गाड़ी दिखती है दोस्तों, ये आप देख सकते हो। तो लंबाई चौड़ाई भी इसकी काफी जबरदस्त आपको देखने के लिए मिल जाती है दोस्तों इस गाड़ी की। और यहाँ पर आप अपना डीजल डाल सकते हो। और जो डीजल का टैंक है दोस्तों, साठ लीटर का डीजल का टैंक आपको इसमें देखने के लिए मिलता है, जो कि काफी जबरदस्त है और काफी बड़ा आपको इसमें डीजल का टैंक देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ से अब मैं आपको इसका जो आगे का जो है बोनट ओपन करके दिखाता हूँ दोस्तों। अंदर में आपको क्या कैसा इंजन देखने के लिए मिलेगा, क्या है सारी चीजें, वो सारी चीजें दिखाता हूँ। तो दोस्तों अब मैं आपको ओपन करके इसका इंजन दिखाता हूं दोस्तों। यहां से इसका बोनट ओपन करके महिंद्रा बोलेरो का पावरफुल इंजन आपको चेक करवाता हूं दोस्तों, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप महिंद्रा बोलेरो का पावरफुल इंजन, ठीक है। तो इसका जो इंजन की कैपेसिटी है वो भी मैं आपको बता देता हूं। जो इंजन है दोस्तों चौदह सौ तिरानवे सीसी, मतलब लगभग पंद्रह सौ सीसी का इंजन है ये। और number of cylinder three cylinder engine है दोस्तों। जो मैक्सिमम पावर जनरेट करता है वो 74 बीएचपी की पावर जनरेट करता है और टॉर्क जो रहता है 210 एनएम का पावरफुल टॉर्क जनरेट करता है दोस्तों ये इंजन। तो यहाँ से बंद कर देता हूँ। तो काफी पावरफुल आगे का इसका बोनट है दोस्तों, आप देख सकते हो। और यहाँ से अभी इसको फटाफट से लाइटिंग इफेक्ट को भी, भी मैं एक बार आपको चेक करवा देता हूँ। हाई बीम लो बीम यहाँ से आप सेट कर सकते हो सारी चीज़ें दोस्तों, ये देख सकते हो आप, ठीक है। और सारी चीज़ें काफ़ी ज़बरदस्त दी गई है इस बोलेरो के अंदर में दोस्तों, इसीलिए ये सदियों से लोगों के दिलों पर राज कर रही है दोस्तों। चाहे साउथ इंडिया हो चाहे नॉर्थ इंडिया हो, पूरे इंडिया में इसका दबदबा हमेशा से बना हुआ है दोस्तों। और पीछे की प्रोफाइल आप चेक करो दोस्तों तो पीछे में भी काफ़ी ज़बरदस्त ग्राउंड क्लियरेंस आपको देखने के लिए मिल जाता है इस गाड़ी के अंदर में। तो अब मैं आपको पीछे का इसका बूट स्पेस भी दिखा देता हूँ, कितना बूट स्पेस आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा, वो सारी चीज़ें। और दो लोग पीछे में भी आप बिठा सकते हो दोस्तों, ठीक है। और काफ़ी बेहतरीन ये गाड़ी है दोस्तों और ज़बरदस्त लग रही है। इसको सीट फोल्ड कर दोगे तो आप इसमें और भी ज़्यादा सामान अपना रख सकते हो और काफ़ी बढ़िया इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है इसका लुक। और आप इसकी सीटें अगर ऊपर कर दोगे तो उसके बाद में आप अपना और भी ज़्यादा सामान इसके अंदर में रख सकते हो दोस्तों। ये काफ़ी चीज़ मुझे अच्छी लगी दोस्तों। और इसमें जो बूट स्पेस आता है दोस्तों वो भी काफ़ी बढ़िया और बेहतरीन आपको इसमें बूट स्पेस देखने के लिए मिल जाता है, ये आप देख सकते हो।
370 लीटर का बड़ा बूट स्पेस आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों। और पीछे में भी आप इसमें लोग बिठा सकते हो और पीछे में आपको यहाँ पर आपका ओपन करने का लॉक यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पर आप इससे की से भी इसे लॉक कर सकते हो। और काफ़ी बेहतरीन गाड़ी है दोस्तों ये, 370 लीटर का बड़ा बूट स्पेस मिल जाएगा और यहाँ पर आप पैर रख के इस गाड़ी में चढ़ सकते हो और पीछे में आपको दो पार्किंग सेंसर भी इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे, ये देख सकते हो। और यहाँ पर आप अपना नंबर प्लेट लगा सकते हो दोस्तों और पीछे का एग्जॉस्ट यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और ओवरऑल गाड़ी की बात करूँ तो काफ़ी ज़बरदस्त हाइट के साथ में ये गाड़ी आती है दोस्तों महिंद्रा बोलेरो। तो काफ़ी सुंदर इसका व्यू लग रहा है दोस्तों। और को ड्राइवर साइड से कुछ गाड़ी का ऐसा व्यू रहने वाला है, ये आप देख सकते हो। तो फटाफट से अब मैं आपको इसका एक्स शोरूम और ऑन रोड प्राइस आपको फटाफट से बता देता हूं दोस्तों, कितना इसका प्राइस रहने वाला है बेंगलोर कर्नाटक के अंदर में। तो वो सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। तो नौ लाख अस्सी हज़ार से इसका प्राइस स्टार्ट होता है, पर दोस्तों अभी ऑफर भी चल रहा है तो आपको बीस से पच्चीस हज़ार का डिस्काउंट भी इसमें मिल, मिल सकता है दोस्तों। तो आप यहाँ पर आकर कांटेक्ट कर सकते हो इंडियन मोटर गैरेज में दोस्तों, ठीक है। तो मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ, नौ लाख अस्सी हज़ार का ये आपको एक्स शोरूम पड़ जाएगा और ऑन रोड दस साढ़े दस लाख तक ये गाड़ी पड़ जाती है दोस्तों, ठीक है। और काफ़ी ज़बरदस्त का लुक आप देख सकते हो, लुक चेकआउट कीजिए दोस्तों। और लाइटिंग इफेक्ट वगैरह सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। और ओवरऑल दोस्तों गाड़ी कितनी प्यारी और प्रीमियम लग रही है, आपके कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताना। ये गाड़ी अगर आपको पसंद है तो कमेंट कर कर भाई को ज़रूर बताना दोस्तों। और ओवरऑल मैंने आपको इसकी सारी चीज़ें बता दी, इसका प्राइस, इसका इंजन और इसके रेंज और इसका माइलेज। तो माइलेज भी एक बार आपको बता देता हूँ, तो 16 तक का ये माइलेज आपको आराम से हाईवे पे निकाल के दे देगी दोस्तों। कंपनी तो 17.3 का माइलेज दावा करती है, पर 16 तक का तो ये आपको जेन्युइनली आपको हाईवे पर ये गाड़ी निकाल के दे देगी दोस्तों। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे ही पावरफुल वीडियो मैं आपके लिए हमेशा बनाकर लाता रहता हूं दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।